ओके स्टूडेंट्स, आज हम 9th class का साइंस का सब्जेक्ट लेंगे, जिसमें से पहला चैप्टर है मोशन। उसका आज हम सब टॉपिक लेंगे जिसका नाम है Equations of Motion. तो उसमें हम पहले फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन के बारे में पढ़ेंगे और लास्ट में थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन में बारे में पढ़ेंगे। और स्टेप बाय स्टेप हम इसको पढ़ते जाएँगे, करते जाएँगे। पहला हम सबसे पहले पढ़ेंगे फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन। तो फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन का दूसरा नाम है वेलोसिटी टाइम रिलेशन। हाँ, तो इसको हम इस ग्राफ की मदद से पढ़ेंगे। एक्स एक्सिस पे हम टाइम लेते हैं, वाई एक्सिस पे हम वेलोसिटी लेंगे। और ये जो ए बी स्लोप है, इसको हम एक्सेलरेशन कहते हैं। जैसे ये देखिए, slope of velocity time graph is equal to A B, ये ए बी के बराबर है और इज इक्वल टू इसको हम एक्सेलरेशन कहते हैं। तो स्लोप किसके बराबर हो गई? स्लोप हो गया राइज एंड रन। राइज का मतलब हो गया कि ये स्लोप ऊपर कितनी उठी हुई है और रन का मतलब आगे ये कितनी स्लोप आगे की ओर कितनी बढ़ी है। तो राइज कितनी होगी? बी डी, ये ऊपर की ओर बी डी हो गया और आगे कितनी की ओर रन कितना इसने आगे डिस्टेंस कितना कवर किया वो हो गया ए डी। तो अब हम जानते हैं कि बी जो है किसका, बी सी किसके बराबर है, ये पूरी लाइन बी सी किसके बराबर होगी? B D plus C D के बराबर हो गई। तो अब यहाँ से हम क्या करेंगे, बी डी निकालेंगे, बी डी इधर रहेगा, सी डी पार चला जाएगा, ये बी सी माइनस यहाँ प्लस का पार जाके माइनस सी डी हो जाएगा, तो बी डी यहाँ से निकल गया। इस बी डी की जगह हम लिख सकते हैं B C minus C D upon A D. अब ए बी क्या हो गया, ए बी हम एक्सेलरेशन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ऊपर की हमने लिखा, तो ये एक्सेलरेशन ए को डिनोट करता है, ए से करते हैं इसको, इक्वल टू बी सी क्या हो गया, ये बी सी पूरी, ये बी सी किसके बराबर है, हाइट वेलोसिटी के बराबर, ये हो गया velocity minus C D, C D कितना हो, ये सी डी इसके बराबर, इसका मतलब ये कितना हो गया, इनिशियल वेलोसिटी किसके बराबर है, यू के बराबर, upon A D, A D time के बराबर होता है, ये इतना डिस्टेंस कवर कर ये टाइम में है तो टाइम हो गया। तो इनको क्रॉस मल्टी जब किया, हमने मल्टीप्लाई किया तो A T plus V minus U T, V minus U आ गया, तो वी इधर रहेगा, यू पार चला जाएगा, ये प्लस का हो जाएगा, यहाँ माइनस का, तो हमारा पहला रिलेशन बन गया v equal to U plus A T, जिसको हम फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन बोलते हैं और जिसका दूसरा नाम है वेलोसिटी टाइम रिलेशन। अब हम इसकी सेकंड इक्वेशन करेंगे, सेकंड इक्वेशंस ऑफ मोशन, जिसका दूसरा नाम है पोजीशन टाइम रिलेशन। इसको भी हम इसको ग्राफ की मदद से समझने की कोशिश करेंगे। यह एरिया अंडर स्लोप, इस स्लोप के अंडर जो एरिया आ जाएगा, ये पूरा एरिया, इसको हम कवर करेंगे, ये किसके बराबर होता है, डिस्प्लेसमेंट के बराबर है। तो डिस्प्लेसमेंट इक्वल टू कितने बराबर होगी, area of O A B C का एरिया जो पूरा है ये इसके बराबर होगा। अब area of O B C जो पूरा एरिया है किसके बराबर हो गया, एरिया ऑफ रेक्टेंगल। ये जो दो पार्ट्स बन गए, ट्रेपेजियम बन गए, इसमें दो पार्ट आ गए, ये this your rectangle, this your triangle. तो एरिया ओ रेक्टेंगल जो है ओ ए C D plus area right triangle O A B C A B C बोलिए A D A D B के बराबर बोलिए ए डी बी ये एरिया हो गया जो हमने ऐसे लाइन डाल के इसको कवर किया। तो अब आप जानते हैं एरिया ऑफ रेक्टेंगल किसके बराबर हो गया? लेंथ इंटू ब्रेथ के बराबर होता है। तो length O A O C into O A के बराबर हो गया plus one point two into area A D A D हो गया ये ए डी हो गया बेस परपेंडिकुलर आप होते हैं ट्राई राइट ट्रायंगल का एरिया होता है बेस इंटू परपेंडिकुलर तो बेस कितना हो गया ए डी तो परपेंडिकुलर जो ऊपर जा रहा है ये हो गया बी डी के बराबर हो गया। अभी हमने बी डी का रिलेशन फ़र्स्ट क्वेश्चन में अभी पीछे निकाला बी डी इसके बराबर हो गया B C minus C D के बराबर, इसलिए हमने सिर्फ़ बी डी की जगह B C minus C D यहाँ पे डाला। तो ओ ओ सी किसके, किसमें रिप्रेजेंट करता है? ये टाइम को रिप्रेजेंट करता है टी हो गया। तो ये ओ ए जो है ये इनिशियल वेलोसिटी you है U plus one one point two A D भी यहाँ टाइम रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो ये ए डी जो पूरा है इसके बराबर टाइम रिप्रेजेंट यहाँ टी हो गया। तो B minus C B C क्या हो गया? देखिए बी सी ये वेलोसिटी को रिप्रेजेंट करिए पूरी, ये वेलोसिटी हो गया minus C D C D हो गया, ये सी डी इसके बराबर है ओ ए के बराबर, ये क्या हो गया हमारे पास इनिशियल वेलोसिटी, इसलिए उसकी जगह हमने माइनस you लिखा। तो अब हम क्या करेंगे, फ़र्स्ट इक्वेशन ऑफ़ मोशन जो अभी निकाली हमने पीछे v equal u plus A T, यहाँ से हम v minus you की, इस v minus you की वैल्यू निकालेंगे, u पार चला जाएगा माइनस you हो जाएगा, तो v minus you किसके बराबर हो गया ए टी के बराबर। इस v minus you की जगह हम लिखेंगे ए टी, बाकी ऐसा रहेगा, ये मल्टीप्लाई करेंगे u t plus one point two t into A T हो गया। अब s equal to u t plus one point two t और टी दोनों आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, बेस सेम हो जाते हैं, पावरें ऐड हो जाती हैं, इसलिए ये बन गया A T square. This your second equation of motion, इसका दूसरा नाम है पोजीशन टाइम रिलेशन। अब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे थर्ड इक्वेशन ऑफ़ मोशन, जिसका दूसरा नाम है पोजीशन वेलोसिटी रिलेशन। अब इसमें भी हमें जो एरिया अंडर स्लोप ग्राफ की मदद से करेंगे, ये जो एरिया अंडर स्लोप है ये पूरी स्लोप के एरिया अंडर हो गया, इसको टू इसको डिस्प्लेसमेंट कहते हैं, equal to area of O A A C B C बोलिए या सी बी बोलिए, इसका एरिया जो आ, इसको हम ड्राइव करने की कोशिश करेंगे। अब ये बन गया हमारे पास ट्रेपेजियम पूरा बन गया ओ ए बी सी, तो area of trapezium O A B C equal to one point two, इसमें क्या होता है वन पॉइंट टू जो इसके दो परपेंडिकुलर होते हैं अपोजिट साइड्स होते हैं उनका प्लस होता है, मल्टीप्लाई बाय बेस होता है, तो वह B C plus O O A into O C के मल्टीप्लाई किया, तो आप जानते हैं कि one point two into B C की क्या हो गया, ये B C B B C जो है ये पूरी ये वेलोसिटी पूरी हो गई, ये वेलोसिटी को रिप्रेजेंट कर रहा है, प्लस O A O A initial velocity को रिप्रेजेंट कर रहा है इंटू ये पूरा ओ सी किसके बराबर है? टाइम के वो टी को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो फ़र्स्ट इक्वेशन ऑफ़ मोशन हमने किया था v equal to U plus A T यहाँ से अब इस टी की वैल्यू निकालेंगे। तो टी यहाँ रहेगा, v पार जाके माइनस हो जाएगा, v minus you upon तो a है उसके वटे में चला जाएगा टी तो टी की वैल्यू आ गई v minus u upon a। इसको हम पहली को इसमें फ़र्स्ट क्वेश्चन में जो है अभी निकालें, टी की वैल्यू यहाँ डालेंगे, s one to two v plus u into v minus u upon a हो गया। अब हम जानते हैं हम a plus b into a minus b formula जो होता है किसके बराबर होता है, a square minus b square, इसलिए ए वी हो गया, बी जो है यू हो गया, तो s equal to v v plus u v minus u upon ये टू ए बटे में आ गया इसका। तो मल्टीप्लाई जब हम क्रॉस मल्टीप्लाई ये two A S one equal to v minus u square equal to this your third equation of motion. यही थर्ड इक्वेशन ऑफ़ मोशन जो हम इस चैप्टर की रहती है। इसके साथ ये हमारा जो पहला चैप्टर है ये खत्म हो गया।